नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है lithium battery के ऊपर कि यहाँ पर जो है हमें lithium battery बहुत अलग अलग टाइप से मिलती है। यानी कि ये देखिए, अब ये जो battery है हमारे पास, ये battery है हमारी यहाँ बारह सौ एम एच और यहाँ पर कुछ battery हमें मिलती है। देखिए यहाँ पर, ये देखिए, ये मैं इस पर जूम करता हूँ, ये देखिए ये वाली battery है हमारी दो हज़ार एम एच और ये जो battery है इस पर यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, ये देखिए। अब यहाँ पर बात आती है कि यहाँ पर जो lithium battery है इसमें जो एम एच का हिसाब होता है वो किस तरीके से होता है, उसको हम कैसे कैलकुलेशन कर सकते हैं। और जिस battery पे एम एच नहीं लिखा होता वहाँ पर आप ये वाला मॉड्यूल का यूज कर सकते हैं जो हमारा lithium battery कैपेसिटी में यूज होता है। यानी कि ये हमारे किसी भी battery की एम एच को बता सकता है कि वो battery कितने एम एच की है। और इसका वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, वहाँ से जाके यह पूरा वीडियो आप देख सकते हैं और इसका लिंक भी डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे परचेज भी कर सकते हैं कि किस तरीके से जो है काम करता है। तो आप पूरा वीडियो देख सकते हैं और इससे आपको ये पता लगेगा कि battery पे अगर एम एच नहीं लिखा हुआ है तो कितने एम एच का है, और जिस battery पे अगर बारह सौ एम एच लिखा हुआ है वो battery कितने एम एच का है, बारह सौ हैवी या बारह सौ से कम का है। अब यहाँ पर बात आती है कि जब हमें battery इतने टाइप की मिल जाती हैं तो यहाँ पर कुछ battery पे लिखा होता है हमारा बारह सौ, कुछ battery पे लिखा होता है अट्ठारह सौ, कुछ battery पे लिखा होता है यहाँ पर छब्बीस सौ। तो इस टाइप से एम एच आती हैं इसके अंदर जो battery है हमारी M H A, M H A. अब बात आती है ये जो एम एच है ये क्या है। यहाँ पर देखिए ये जो एम एच है, जब हमारा एक हज़ार एम एच होता है तो यहाँ पर जो battery हो जाती है वो हमारी एक एम्पियर में हो जाती है, यानी कि एक एम्पियर, एक हज़ार जो एम एच होता है एक एम्पियर हो गया। अब ये बारह सौ एम एच का जो battery है ये कितने का हुआ, वन पॉइंट टू एम्पियर। यहाँ पर जो अट्ठारह सौ एम एच का battery है वो हुआ वन पॉइंट एट एम्पियर। यहाँ पर जो छब्बीस सौ एम एच का battery है वो हुआ हमारा टू पॉइंट सिक्स एम्पियर। तो ये तो हो गए एम्पियर। अब बात करते हैं इस एम एच से हम कैसे समझ सकते हैं कि हमें कौन सा battery लेना है। अब यहाँ पर मान के चलिए कि हमारे पास कोई एक एल ई डी है जो थ्री वोल्ट का है, थ्री वोल्ट का हमारे पास एल ई डी है और एल ई डी जो है वो हमारा जो एल ई डी है वो अगर जो battery कंज्यूम कर रहा है वो कर रहा है एक एम्पियर, यानी कि उस एल ई डी पे लिखा हुआ है थ्री वोल्ट एक एम्पियर का वो एल ई डी है। अब बात आती है कि यहाँ पर जो हमारे पास battery है तो यहाँ पर battery किस हिसाब से लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर अगर हमारे पास थ्री वोल्ट का एल ई डी है, अब यहाँ पर क्या होगा कि अगर हम इसके ऊपर एक बारह सौ एम एच का battery लगाते हैं, एक बारह सौ एम एच, एम एच का battery अगर लगाते हैं तो ये एल ई डी कम से कम हमारी कम से कम ज़्यादा भी नहीं तो ये एक घंटे के आसपास जलेगी, यानी कि एक घंटे के आसपास ये हमारी battery जलेगी। और यहीं पर अगर हम इसको, यहाँ पर अगर हम दो हज़ार एम एच का battery को लगाते हैं, 2000 mAh का battery का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर दो एम्पियर हो गया, यानी कि थ्री वोल्ट वन एम्पियर का एलईडी है, तो 2000 एम अगर mAh का battery हो गया तो ये हमारा कम से कम दो घंटे चलेगा। यानी कि mAh जितना ज़्यादा आप बढ़ाते चले जाओगे आपको battery बैकअप उतना ज़्यादा ही मिलेगा। यानी कि आपने देखा होगा ब्लूटूथ स्पीकर में जब 1200 mAh का battery लगेगा तो वो ब्लूटूथ स्पीकर एक घंटा चलेगा, अगर उसकी कैपेसिटी एक घंटे की है जितना वो उसको चार्ज चाहिए। और अगर वहाँ पर आप 2000 mAh का battery लगा दोगे तो वो दो घंटे चलेगा, और वहीं पर अगर आप 3000 mAh का कोई battery लगा देते हो तो तीन घंटे चलेगा। तो mAh का मतलब होता है एम्पियर, यानी कि जितना ज़्यादा एम्पियर होगा वो battery उतनी ज़्यादा देर तक चलेगा। तो आपको समझ में आ गया होगा वीडियो से कि अगर आप कभी भी ऐसे सर्किट के लिए आप battery लेते हैं तो battery का जितना ज़्यादा mAh होगा battery उतना ज़्यादा चलेगा, और जितना mAh कम होगा उतना battery कम चलेगा। तो आप अपने ही हिसाब से किसी भी सर्किट के हिसाब से आप उसको जितने घंटे के हिसाब से चलाना चाहते हो उतने हिसाब से ही आपको mAh को बढ़ाना होगा। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।